हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. मैं हूं आपका दोस्त md saim और आज की वीडियो में लेटेस्ट walk in interviews मैं आपके लिए लेकर आया हूं, जहां पर डायरेक्टली हायरिंग चल रही है। बस आपको इंटरव्यू को अटेंड करना है। बड़ी कंपनीज आपको फ्री वीज़ा प्रोवाइड कर रही हैं। कुछ वैकेंसीज फ्रेशर्स के लिए भी हैं, जिन्होंने हाई स्कूल पास करा है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। जो दुबई में जॉब्स सर्च कर रहे हैं, उन्हें जॉब नहीं मिल रही है दुबई में रहकर भी, तो वो लाजमी इन इंटरव्यूज़ को अटेंड करें। पहला जो इंटरव्यू है वो आपकी स्क्रीन पर है, जिसमें B to B sales executive की डिमांड है। कंपनी का नाम अल मुमाइज़ इंफॉर्मेशन सर्विसेज है। दुबई के अंदर जॉब लोकेशन है। ढाई हज़ार से लेकर के चार हज़ार दिरहम सैलरी। जो इंटरव्यू डेट है वो सिक्सटीन ऑफ सितंबर से लेकर के थर्टी ऑफ सितंबर, यानी कि सोलह से लेकर तीस सितंबर तक इंटरव्यूज चलेंगे। और जो टाइमिंग है सुबह दस बजे से लेकर दोपहर बारह बजे तक है। H R at the rate Mumayiz dot I P पे आप सी we drop कर सकते हैं, या इनकी लोकेशन यहाँ पर मेंशन है, आप इस पर भी जाकर के डायरेक्टली इंटरव्यू अटेंड कर सकते हैं। ठीक, जो हमारे पास सेकंड इंटरव्यू है वो भी आपकी स्क्रीन पर है, जिसमें direct sales professionals for hunting sales के लिए रिक्वायरमेंट है। Company D U M S M E C P है, दुबई के अंदर जॉब लोकेशन है। ढाई हज़ार से लेकर के सात हज़ार दिरहम salary per month plus commission plus incentive आपको दिए जाएंगे। इसकी जो इंटरव्यू डेट है वो भी सेम है पिछली वाले की तरह, सिक्सटीन से लेकर के थर्टी तक। ठीक, संडे के दिन इंटरव्यू नहीं होगा, साफ साफ लिखा हुआ है। दस बजे से लेकर के सुबह शाम पाँच बजे तक इंटरव्यू होगा। पूरी लोकेशन जो है वो यहाँ पर मेंशन है, आप इस दी हुई लोकेशन पे जाकर के इंटरव्यू को अटेंड कर सकते हैं। अभी जो मैं इंटरव्यूज़ आपको बता रहा हूँ इनकी अभी आपको और डिटेल्स रीड करना कंपलसरी है, वो मैं वीडियो की लास्ट में डिस्कस करूँगा। जो हमारे पास नेक्स्ट इंटरव्यू है वो आपकी स्क्रीन पर है, जो कि एक कंपनी है N C T N H. Multiple vacancies हैं कैम्बॉक्स की और किचन लॉन्ड्री टेक्नीशियंस की। टाइमिंग जो है सुबह दस बजे से लेकर के दोपहर दो बजे तक है। इंटरव्यू की लोकेशन भी यहाँ पर मेंशन है और jobs at the rate N C T H dot A E यहाँ पर इनका ऑफिशियल ईमेल एड्रेस भी मेंशन है। आगे चलते हैं, जो नेक्स्ट इंटरव्यू है वो भी आपकी स्क्रीन पर है। इसमें टेली सेल्स एग्जीक्यूटिव की वैकेंसीज है। कंपनी का नाम स्नो रियल एस्टेट ब्रोकर है। वर्क लोकेशन दुबई यहाँ पर बताई गई है। सैलरी भी ठीक ठाक है, दो हज़ार से लेकर के पाँच हज़ार दिरहम आपको बेसिक सैलरी दी जाएगी, प्लस इंसेंटिव कमीशंस आपको दिए जाएंगे, visa, bonus, medical insurance, yearly travel भी टिकट आपको दिए जाएंगे। ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर के दिन इंटरव्यू होगा, शाम साढ़े चार बजे से लेकर के शाम छः बजे तक। दुबई के अंदर ये लोकेशन है, आप इस लोकेशन पे जाकर के इंटरव्यू को अटेंड कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसीज को हम देख लेते हैं इंटरव्यू को, वो भी आपकी स्क्रीन पर है, जो कि बिजनेस डेवलपमेंट एग्जीक्यूटिव का है। कंपनी का नाम more ideas general trading LLC है। वर्क लोकेशन दुबई है। दो हज़ार से लेकर के छः हज़ार दिरहम salary plus attractive performance base पर आपको बेनिफिट दिए जाएंगे। नाइनटीन ऑफ सितंबर से लेकर के ट्वेंटी ऑफ सितंबर तक इंटरव्यू चलेंगे।
सुबह ग्यारह बजे से लेकर के दोपहर एक बजे तक। पूरी लोकेशन यहाँ पर मेंशन है, आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर के इस लोकेशन पे जा सकते हैं। अब एक कंपनी के अंदर कुछ इंटरव्यूज चल रहे हैं जिसका नाम दोस्तों नूर अलबादा फैसिलिटीज़ मैनेजमेंट है। इसमें helpers, mason, steel fixers, carpenter, electrician, plumber और एसी टेक्नीशियंस। अब ये सारी जॉब जो है इसमें कोई खास क्वालिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है, हाई स्कूल पास भी अप्लाई कर सकता है। एक हज़ार से लेकर के पंद्रह सौ दिरहम सैलरी। सिक्सटीन, एटीन, नाइनटीन सितंबर को ये इंटरव्यूज़ होंगे सुबह साढ़े दस बजे से लेकर के दोपहर दो बजे तक। दुबई जॉब लोकेशन है, इनका व्हाट्सअप नंबर भी मेंशन है। जाने से पहले आप इनसे राब्ता ज़रूर कर लें। अब जो इंटरव्यूज़ की डिटेल्स मैंने स्टार्टिंग में बताया था आपको देखनी पड़ेगी, उसके लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के पहले लिंक पर क्लिक करेंगे। एक परसेंट लिंक नहीं वर्क करती तो आप डायरेक्टली सर्च कर सकते हो W W W dot free jobs in Dubai dot com. पहले पेज पर आपको walk in interviews in Dubai के नाम से पोस्ट मिल जाएगी। अगर आप एक दिन बाद या दो दिन बाद वीडियो को देख रहे हो तो हो सकता है ये पोस्ट नीचे चली जाए, तो आप सर्च कर लीजिएगा, सबसे नीचे आपको पोस्ट मिल जाएगी जो हमेशा पहले पेज पे होगी। तो जल्दी अप्लाई करें, कोई डाउट हो तो कमेंट करें। पहले बार वीडियो को देख रहे हो तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। Thanks for watching, खुदा हाफिज़।